Hello student, today we'll be discuss about the second feature, key features of Indian Constitution is parliamentary form of government. आज हम भारत का जो संविधान है उसके दूसरे जो मुख्य लक्षण के बारे में पढ़ेंगे, जिसका नाम है पार्लियामेंट्री फॉर्म्स, यानी कि संसदीय व्यवस्था ऑफ गवर्नमेंट, सरकार की संसदीय व्यवस्था। So start today's topic. The different tier of government that you just read about consist of representative who are elected by the people. यानी कि जो अलग-अलग जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट के जो अलग-अलग लेवल्स होते हैं, जैसा कि हमने पहले पढ़ा था कि इंडिया में जो गवर्नमेंट होती है उसको बेसिकली तीन अलग-अलग जो लेवल होते हैं उसमें डिवाइड किया जाता है, central level, state level and जो हमारी लोकल गवर्नमेंट होती है जिसमें पंचायती राज आते हैं, उसमें हम अलग-अलग डिवाइड करते हैं। तो इनके जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, इनके जो प्रतिनिधि होते हैं, उनका चुनाव जनता के द्वारा किया जाता है। Your class 7 book begin with the story of Kantha who was standing in line on the vote during the election. जो अपना नाइन्थ, जो सेवन्थ क्लास की जो बुक है उसमें जो सबसे पहले हमने जो का, कांता की स्टोरी पढ़ी, जिसमें हमने देखा था कि वो जो इलेक्शन है, वोटिंग देने के लिए इलेक्शन की जो लाइन है, यानी कि चुनाव के समय पर जो वोटिंग लाइन होती है उसमें किस तरीके से खड़ा होता है। The Constitution of India guarantee a universal adult suffrage of all citizens. जो भारतीय संविधान है उसमें यह जो यूनिवर्सल एडल्ट यानी कि जो हमारे यहाँ पर भारतीय संविधान के अनुसार जो सार्वभौमिक जो मताधिकार है वो दिया गया है सभी नागरिकों को। यानी कि भारत के संविधान के अनुसार सभी नागरिक जो कुछ योग्यताओं को पूरा करते हैं उन सभी को वोट देने का अधिकार दिया गया है। जैसे कि एज, भारत में जो वोट देने के लिए जो एज होनी चाहिए वो eighteen, eighteen years and above, यानी कि 18 साल या उससे अधिक आयु का कोई भी व्यक्ति भारत में वोट दे सकता है। When they were making of constitution, the member of Constituent Assembly left that the freedom struggle and prepared to march for universal adult suffrage and the and that this would help encourage a democratic mindset of break the caliphate of traditional castes, class and gender hierarchies.
चीज़। यानी कि जो भारत है, भारत के संविधान निर्माण के समय जो संविधान निर्मात्री सभा थी, उन्होंने यह देख उन्होंने यह देखा कि जो फ्रीडम स्ट्रगल यानी कि जो भारत का जो स्वतंत्रता संग्राम था, उसमें किस तरीके से सभी लोगों ने मिलकर सहयोग किया था, चाहे से वो किसी भी जाति, धर्म या किसी भी जेंडर यानी कि स्त्री हो या पुरुष हो, सभी ने आपस में मिलकर बहुत सहयोग किया। उसके बाद ही भारत को जो आज़ादी थी वो प्राप्त हो सकी थी। इसलिए जो संविधान निर्मात्री सभा के जो सदस्य थे, उन्होंने भी यह चीज़ को स्वीकार किया कि भारत में वोट देने के लिए किसी भी तरीके की कास्ट यानी जाति, क्लास, वर्ग और जेंडर यानी कि जो लिंग है उसके अनुसार, उसके आधार पर किसी तरीका का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। This mean that the people of India have a direct role in electing their representative. इसका जो मतलब हुआ कि जो भारत में भारत में जो भारत के जो लोग हैं वो डायरेक्ट यानी कि सीधे प्रत्यक्ष रूप से अपने जो रिप्रेजेंटेटिव है उनके द्वारा जो प्रतिनिधि है उनका चुनाव किया जाएगा। Also the every citizen of country irrespective of his her social background can also contest in election. यानी जो साथ ही साथ जो प्रत्येक जो भारत के जो प्रत्येक नागरिक है उसको यह अधिकार दिया जाएगा कि उसका जो सोशल बैकग्राउंड है, सामाजिक जो स्थिति है, वो भी इस तरीके के इलेक्शन में जो किसी तरीके का भेदभाव नहीं होगा। These representative are accountable of the peoples. जितने भी जो रिप्रेजेंटेटिव होंगे, जितने भी जो प्रतिनिधि होंगे, वो जनता के प्रति उत्तरदायी होंगे। You will read more about the representations of curricle of democratic functioning in unit two in this book. आप जो रिप्रेजेंटेशन है यानी जो प्रतिनिधि है, प्रतिनिधियों के बारे में इस किताब के दूसरी जो अध्याय है उसमें इसके बारे में और ज़्यादा हम पढ़ेंगे। So today we discuss about parliamentary forms of government. आज हमने जो भारत में किस तरीके से जो संसदीय व्यवस्था होती है उसके बारे में पढ़ा। तो हमने देखा कि जो भारत में जितने भी जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, जो प्रतिनिधि होते हैं, उनका चुनाव भारत की जो जनता होती है उसके द्वारा किया जाता है। उसके लिए यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजीज यानी कि सार्वभौमिक मताधिकार का उपयोग किया जाता है, जिसके अनुसार भारत का जो प्रत्येक नागरिक है उसे अपना मत देने का अधिकार होता है, अपना वोटिंग राइट होते हैं। उसमें किसी भी तरीके का कोई डिफरेंसेस नहीं होता है, ना तो क्लास के अकॉर्डिंग, ना कास्ट के अकॉर्डिंग, ना जेंडर के अकॉर्डिंग। भारत में सभी लोग जिन्हों की जिनकी जो एज है एटीन 18 इयर्स एंड अबाउ है, यानी कि 18 साल या उससे बड़ा भारत में कोई भी व्यक्ति मतदान कर सकता है, उसे मत देने का, वोट देने का पूरा राइट होता है।